वंदे भारत ट्रेनों की शुरुआत और विस्तार का उद्देश्य यात्रियों के लिए तेज, अधिक कुशल और अधिक आरामदायक रेल परिवहन प्रदान करना है, जहां वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनें स्वदेशी विनिर्माण को बढ़ावा देने और रेलवे बुनियादी ढांचे के आधुनिकीकरण के लिए भारत सरकार की एक प्रमुख पहल है। पहली वंदे भारत एक्सप्रेस का उद्घाटन 15 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री narendra modi द्वारा किया गया था और केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा है कि सरकार की योजना 2047 तक 4500 वंदे भारत ट्रेनें चलाने की है। भारतीय रेलवे ने अब तक 402 वंदे भारत ट्रेनों के लिए अनुबंध दिए हैं, जिनकी डिलीवरी मार्च 2027 तक पूरी होने वाली है। आज जो कि आईसीएफ चेन्नई के अलावा वंदे भारत ट्रेनों का निर्माण हरियाणा के सोनीपत और महाराष्ट्र के लातूर में किया जाएगा और यह हर कोने को वंदे भारत ट्रेनों से जोड़ने के pm modi के सपने को पूरा करेगा। आइए जानते हैं नई वंदे भारत में क्या है ऐसा जो इसे अन्य ट्रेनों से खास बनाती है। वंदे भारत 16 स्वचालित डिब्बों वाली एक सेमी हाई स्पीड ट्रेन है। इन्हें इंजन की आवश्यकता नहीं होती है। इसे वितरित कर्षण शक्ति प्रणाली कहा जाता है, जो दुनिया भर में यात्री परिचालन के लिए तेजी से आदर्श बन रही है। लोको चालित ट्रेनों, जिन्हें शीर्ष गति तक पहुंचने या धीरे धीरे रुकने में अधिक समय लगता है, की तुलना में इंजन रहित वंदे भारत को शीर्ष गति तक पहुंचने या रुकने में बहुत कम समय लगता है। इसके अलावा वंदे भारत में ज्यादा reclining seat, ECC, executive AC chair car में सीट का रंग लाल से बदलकर नीला, सीटों के नीचे मोबाइल चार्जिंग पॉइंट की बेहतर पहुंच, ईसीसी में सीटों के लिए ज्यादा फुटरेस्ट, शौचालयों में पानी के छींटों से बचने के लिए ज्यादा गहरी वॉश बेसिन, शौचालयों में रोशनी को 1.5 वॉट से बढ़ाकर 2.5 वॉट कर दिया गया। बेहतर पकड़ के लिए शौचालय के हैंडल को अतिरिक्त मोड़, ड्राइविंग ट्रेलर कोचों में जहां दिव्यांगजनों के लिए प्रावधान है, वहां दिव्यांग यात्रियों की व्हील चेयर के लिए पॉइंट सुरक्षित करने का प्रावधान, कोचों में पैनल की बेहतर सुंदरता और मजबूती के लिए बेहतर ऊपरी ट्रिम पैनल, आपातकालीन स्थिति में आसान पहुंच के लिए बेहतर हैमर बॉक्स कवर पैनल, पृष्ठभूमि से मेल खाने के लिए बॉर्डरलेस आपातकालीन टॉकबैक यूनिट, आपातकालीन स्थिति में ड्राइवर के साथ बातचीत करने के लिए, लोको पायलट के लिए आसान संचालन और पहुंच के लिए ड्राइवर कंट्रोल पैनल में आपातकालीन स्टॉप पुश बटन का इंटरचेंज, इन ट्रेनों में बेहतर बैठने की व्यवस्था, एयर कंडीशनिंग सिस्टम में एंटीबैक्टीरियल सिस्टम और 140 सेकंड में 160 किमी घंटा की रफ्तार पकड़ने की क्षमता में सुधार किया गया है। वंदे भारत स्लीपर ट्रेनें राजधानी और शताब्दी एक्सप्रेस जैसी प्रीमियम ट्रेनों से स्पीड और सुविधा के लिहाज से एडवांस होंगी। स्लीपर वंदे भारत ट्रेन में जो सुविधाएं यात्रियों को मिलेंगी वो राजधानी और शताब्दी में नहीं होंगी। ये ट्रेन पूरी तरह शॉक प्रूफ होगी, यानी इसमें आपको न झटके लगेंगे और न ही कोच में कंपन होगा। मतलब आप 160 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से दौड़ती स्लीपर वंदे भारत में चैन से सो सकेंगे।
कंपन न होने और शॉक न लगने की वजह से रेलवे ट्रैक और कोच को भी कम नुकसान होगा और इससे मेंटेनेंस कॉस्ट घटेगी। रेल यात्री की सुरक्षा के भी ज्यादा इंतजाम स्लीपर vande bharat express में होंगे। स्लीपर vande bharat express train 160 kilometre प्रति घंटा की गति से दौड़ेगी। ये ट्रेनें 0 से 100 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार 60 सेकंड से भी कम समय लेंगी। राजधानी और शताब्दी एक्सप्रेस की गति भी 160 किलोमीटर प्रति घंटा है, परंतु इन्हें ज्यादा समय लगता है। शुरुआत में स्लीपर vande bharat में कुल 16 कोच होंगे। 11 AC, 3 coach, 4 AC, 2 coach और 1 एसी फर्स्ट क्लास कोच होगा। आगे संख्या को 24 तक बढ़ाया जा सकता है। स्लीपर vande bharat express में लंबी दूरी को देखते हुए सुविधाओं में और इजाफा किया जाएगा। vande bharat express में सभी कोच वातानुकूलित एसी हैं। इसके दरवाजे ऑटोमेटिक हैं। ट्रेन जीपीएस, फायर सेंसर और वाईफाई से लैस है। हर सीट पर यात्रियों को चार्जिंग पॉइंट की सुविधा मिल रही है और कोच में 32 इंच का टीवी लगा हुआ है। ऑन बोर्ड इंफॉर्मेशन सिस्टम लगाया गया है। सामान रखने के लिए इस ट्रेन के हर कोच में मॉड्यूलर रैक दी गई है। दोस्तों, आपको हमारे द्वारा बनाई गई ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। ऐसी ही रोचक और जानकारीपूर्ण वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।